हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज की तारीख है 8 मई 2024। आज के करंट अफेयर क्वेश्चन और ललन टॉप प्रश्नों में आप सभी का स्वागत है। यह current affair question Kumar Gaurav sir के करंट अफेयर से लिया गया है, जिसमें आप सभी को करंट अफेयर क्वेश्चन साथ में उसकी व्याख्या और ललन टॉप प्रश्न देखने को मिलेगा। तो चलिए हम अपने 7 मई के दैनिक समसामयिक सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न को देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन कहाँ होगा? तो महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन होगा बांग्लादेश में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 ये महिला वर्ग में और पुरुष वर्ग में दोनों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले देखेंगे पुरुषों के बारे में। तो पुरुषों के बारे में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप इसका आयोजन पुरुषों वाला कहाँ किया जाएगा? तो यह वेस्ट इंडीज और यूएसए में इसका आयोजन किया जाएगा। और यह कब से खेला जाएगा? तो जून महीने से खेला जाएगा। इस बार जो है पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कुल 20 टीम भाग लेने वाली हैं और इस बार इसका जो है नौवां क्रम आयोजित होगा। पहली बार कब खेला गया था? तो पुरुषों की टी ट्वेंटी पहली बार खेली गई थी 2007 में। इसमें फाइनल मैच किसके बीच में खेला गया था? तो final match India versus South Africa के बीच में खेला गया था। विजेता कौन बना था? तो 2007 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का पुरुषों वाला कौन जीता था? तो इंडिया जीता था। तो हमने पुरुषों के बारे में पढ़ लिया है, अब महिलाओं के बारे में देखते हैं। महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप इसका आयोजन कहाँ होगा? तो इसका आयोजन होगा बांग्लादेश में और यह कब होगा? तो यह अक्टूबर महीने में शुरू हो जाएगा। महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंडियन कैप्टन कौन बनी है? तो महिला वर्ग में हरमनप्रीत कौर बनी है। अगर बात करें पुरुषों की टी ट्वेंटी में कौन कैप्टन बना है? तो रोहित शर्मा बने हैं। पहली बार महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कब खेला गया था? तो 2009 में खेला गया था। और हर बार जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हर दूसरे साल इसका आयोजन किया जाता है। तो लास्ट बार जो है महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कौन जीता था? तो यह ऑस्ट्रेलिया जीता था। बांग्लादेश की राजधानी की अगर बात करें तो इसकी राजधानी का नाम है ढाका। और जीरो लाइन किसके बीच है? तो त्रिपुरा बांग्लादेश के बीच में जीरो लाइन स्थित है, या फिर भारत और बांग्लादेश के बीच में जीरो लाइन स्थित है। बांग्लादेश की मुद्रा का क्या नाम है? टका इसकी मुद्रा का नाम है। नेक्स्ट ललन टॉप प्रश्न में देखते हैं, हाल ही में किस राज्य में स्थित कुलशेखरम पट्टनम में इसरो के दूसरे स्पेस पोर्ट की आधारशिला रखी गई है? तो कुलशेखरम पट्टनम कहाँ पे है? यह तमिलनाडु में है। इसरो अपने दूसरे स्पेस पोर्ट की आधारशिला कहाँ रखी है? तो कुलशेखरम में रखी है। यहाँ से जो है कुलशेखरम पट्टनम से जो है इसरो अपना जो स्मॉल सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल है, छोटे जो सैटेलाइट होते हैं उसको अब कहाँ से लॉन्च करेगा? कुलशेखरम पट्टनम से लॉन्च करने वाला है। जब तक कि इसे लॉन्च नहीं किया था, कुलशेखरम पट्टनम को लॉन्च नहीं किया था, तब तक इसरो अपने छोटे और बड़े बड़े सैटेलाइट को कहाँ से लॉन्च कर रहा था? तो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च कर रहा था।
नेक्स्ट देखिए तो अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2024 इसका आयोजन कहाँ होगा? तो इसका आयोजन होगा श्रीलंका में। हाल ही में डीआरडीओ ने ओडिशा तट पर किस अत्यधिक कम दूरी की वायु रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? तो वसोराध का किया है। वसारोध का सफल परीक्षण किसने किया है? डीआरडीओ ने किया है। कहाँ किया है? ओडिशा तट पर किया है, जो कि अत्यधिक कम दूरी की वायु रक्षा प्रणाली है। जबकि डीआरडीओ के द्वारा समर का भी सफल परीक्षण किया गया था और इस समर में जो है, समर क्या है? तो ये भी एक एयर डिफेंस सिस्टम है और इसमें किस मिसाइल का प्रयोग किया जाएगा? तो आकाश मिसाइल का प्रयोग किया जाएगा। हाल ही में रोमन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया है? तो यह पंकज कुमार जी को प्रदान किया गया है। हाल ही में भारत और मलेशिया के बीच में द्विपक्षीय समुद्र अभ्यास समुद्र लक्ष्मण कहाँ आयोजित हुआ है? तो विशाखापत्तनम में हुआ है। समुद्र लक्ष्मण किसके बीच आयोजित होता है? तो भारत और मलेशिया के बीच में आयोजित किया जाता है। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में पैराफिन ईंधन से संचालित रॉकेट एस आर सेवन फाइव का पहली बार सफल परीक्षण या फिर सफल प्रक्षेपण किसने किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option A, high impulse company. इसके बारे में अध्ययन करें तो S R seven five rocket इसका निर्माण किसने किया है? तो हाई इम्पल्स कंपनी ने किया है, जो कि जर्मनी की एक कंपनी है। इस रॉकेट में जो है कि किस फ्यूल का प्रयोग किया जाएगा, यानी कि इसके संचालन में किस तेल का प्रयोग किया जाएगा? तो पैराफिन ईंधन का प्रयोग किया जाएगा, जिसे मिट्टी का तेल भी कहते हैं। तो हमारे यहाँ पे गाँव में या फिर शहरों में क्या कहा जाता है? मिट्टी का तेल कहा जाता है। इसे जो है पैराफिन तेल कहते हैं, सॉरी पैराफिन ईंधन कहते हैं, जिसके प्रयोग से S R seven five rocket का उड़ान भरा जाएगा। और इसे किसने बनाया है? तो हाई इम्पल्स कंपनी ने बनाया है। तो इस प्रकार का पैराफिन ईंधन से चलने वाला विश्व का पहला रॉकेट कौन हो गया है? तो S R seven five rocket हो गया है। इसका सफल परीक्षण कहाँ से किया गया है? तो कुनिब्बा ऑस्ट्रेलिया से इसका सफल परीक्षण किया गया था। तो ये आप देख सकते हैं एस आर सेवन फाइव जो कि पैराफिन या फिर मिट्टी के तेल से चलने वाला विश्व का पहला ईंधन बन गया है। क्या बन गया है? रॉकेट बन गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 में सर्वाधिक पदक किसने जीते हैं? तो सर्वाधिक पदक जीता है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम में 2023 में सर्वाधिक पदक किसने जीता है? तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने जीता है। इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन उत्तर पूर्व भारत यानी असम गुवाहाटी में किया गया था। इस बार इसका चौथा क्रम था और इसके शुभंकर का क्या नाम था? अष्टलक्ष्मी शुभंकर का नाम था।
आईएनएस जटायु का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो इसका उद्घाटन हुआ लक्षद्वीप में। खेलो इंडिया पैरा गेम्स का आयोजन कहाँ हुआ है? तो खेलो इंडिया भारत में जो है इसका पैरा गेम्स का पहली बार आयोजन किया गया है, यानी कि भारत ने एक नया खेल शुरू किया है खेलो इंडिया पैरा गेम्स। इसका आयोजन कहाँ किया है? तो नई दिल्ली में किया है। इसमें पहला स्थान मिला है हरियाणा को और इसके शुभंकर का क्या नाम था? उज्ज्वला नाम था। हाल ही में चापचारकूट नृत्य त्यौहार कहाँ आयोजित हुआ है? चापचारकूट नृत्य को चिरऊ डांस भी कहते हैं और इसका आयोजन मिजोरम में किया गया है। हाल ही में किस राज्य की आभूषण कला सिल्वर फिलिग्री को जीआई टैग दिया गया है? तो यह प्रोडक्ट है उड़ीसा का। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में कांस 2024 में मानद पाम डी ओर से सम्मानित करने की घोषणा हुई है। हाल ही में कांस 2024 में मानद पाम डी ओर से किसे सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी मेरिल स्ट्रीप जी को। इसके बारे में अध्ययन करें तो कांस फिल्म फेस्टिवल 2024 इसका आयोजन कहाँ पे किया जाता है? तो यह फ्रांस में किया जाता है। इस बार इसका सतहत्तरवां क्रम है और इसका आयोजन कब किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा मई 2024 में, यानी कि कुछ ही दिनों बाद जो है कांस फिल्म फेस्टिवल का सतहत्तरवां क्रम आयोजित किया जाएगा फ्रांस में। इसमें जो है अगर बात करें कि मेरिल स्ट्रीप जो हॉलीवुड की फेमस एक्ट्रेस हैं उनको जो है मानद पाम डी और अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। 2024 के मानद पाम डी और अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा किसे? मेरिल स्ट्रीप को, जो कि हॉलीवुड की एक फेमस एक्टर है और इन्हें जो है अब तक तीन बार ऑस्कर अवार्ड भी मिल चुका है, ये आपको याद रखना है। तो सतहत्तरवें क्रम का मानद पाम डी और अवार्ड से किसे सम्मानित किया जाएगा? मेरिल स्ट्रीप जी को सम्मानित किया जाएगा। मेरिल स्ट्रीप को आप देखना चाहेंगे तो ये है मेरिल स्ट्रीप जी के, ठीक है, इन्हें जो है मानद दी और अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा, ये आपको याद रखना है। इन्हें तीन बार ऑस्कर अवार्ड भी मिल चुका है। अगर बात करें ओपेनहाइमर फिल्म के डायरेक्टर कौन है तो क्रिस्टोफर नोलन है और जो छियानवे क्रम का ऑस्कर अवार्ड प्रदान किया गया था उसमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया था? तो यह दिया गया था ओपेनहाइमर को, ठीक है। अगर बात करें वही छियानवे क्रम के बेस्ट एक्ट्रेस बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया था तो किलियन मर्फी को दिया गया था और यह किस मूवी के एक्टर थे? तो ओपेनहाइमर मूवी के ये बेस्ट एक्टर थे जिन्हें जो है ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2023 किसे दिया गया है? तो यह माइकल डगलस को दिया गया था और इन्हें 2023 में माइकल डगलस को मानद पाम डी और अवार्ड से सम्मानित किया गया है। जबकि मानद पाम डी अवार्ड 2024 किसे दिया जाएगा? तो यह दिया जाएगा मेरिल स्ट्रीप जी को।
नेक्स्ट हमारा है, हाल ही में यूएस गोल्फ एसोसिएशन ने किसे बॉब जॉन्स पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा करी है? तो टाइगर वुड्स को करी है और ये एक गोल्फ प्लेयर हैं। हाल ही में हंगरी के नए राष्ट्रपति पद पर किसे चुना गया है? तो तमस सुलियोक को जो है हंगरी का नया राष्ट्रपति बनाया गया है। हाल ही में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो रेल सेवा का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो कोलकाता में हुआ है। किस नदी पर? तो हुगली नदी पर। विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व विरासत या फिर कहें वर्ल्ड हेरिटेज डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो 18 अप्रैल को किया जाता है। चौथा प्रश्न हमारा, हाल ही में किसने विमान वाहक पोत फ्यूजियान का समुद्री परीक्षण प्रारंभ किया है? तो फ्यूजियान जो है किसका विमानवाहक पोत है? तो फ्यूजी जा से जापान को रिलेट करेंगे तो आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो फ्यूजियान किसका समुद्री विमानवाहक पोत है? तो यह चीन का समुद्री विमानवाहक पोत है और इसका भी हाल ही में सफल परीक्षण किया गया है। इसके बारे में अगर अध्ययन करें तो फ्यूजियान विमानवाहक पोत, ठीक है, फ्यूजियान क्या है? तो ये एक विमानवाहक पोत है और इसका सफल परीक्षण किया है चीन ने। इस प्रकार का जो है चीन तीन विमानवाहक पोत बनाने वाला है। तो ये पहला है फुजियान विमानवाहक पोत। इसे क्यों बनाया है? तो यूएसए के काउंटर में, यानी कि यूएसए को घेरने के लिए फ्यूजियान विमानवाहक पोत चीन ने लॉन्च किया है। अपनी नेवी को मजबूत करने के लिए चीन ने इस प्रकार के विमानवाहक पोत का निर्माण किया है। किसके काउंटर में? तो यूएसए के काउंटर में किया है। तो ये देख सकते हैं फ्यूजियान है जो कि किसका है? चीन का है। अगर आप बात करेंगे कि भारत के पास क्या इस प्रकार का कोई भी विमानवाहक पोत है, तो भारत के पास दो हैं। एक तो हमने किससे लिया है? एक हमने रूस से लिया था और दूसरा हमने खुद बनाया था। एक है भारत में दो विमानवाहक पोत है, एक तो है आईएनएस विक्रमादित्य जो कि इसमें जो कि हमने रूस से लिया था और दूसरा हमने खुद बनाया था जिसका नाम है आईएनएस विक्रांत। यह भारत का पहला स्वदेशी विमानवाहक पोत है। तो विमान के चित्र भी आप देख सकते हैं, ये है भारत, यह है समंदर में भारत का रखवाला जिसका क्या नाम है? आईएनएस विक्रांत। अब देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण राज्यों की स्थापना कब हुई थी। तो 1 दिसंबर उन्नीस को नागालैंड की स्थापना हुई थी। 1 मई 1960 को महाराष्ट्र से जो है गुजरात को अलग करके एक नया राज्य बनाया गया था। इसके बाद देखें तो बाईस इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को तीन पूर्वोत्तर राज्य बने थे, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा। इसके बाद हमारा है 1975 में दो राज्य बने थे, एक तो सिक्किम गोवा, उन्नीस सौ सतासी में अरुणाचल प्रदेश मिजोरम बने थे, जबकि दो हज़ार, दो हज़ार में कौन बने थे? तो तीन राज्य बने थे, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। जून दो जून दो हज़ार चौबीस सॉरी दो जून दो हज़ार चौदह को जो है भारत का नवीनतम राज्य कौन बना है? तो यह तेलंगाना बना है। इकतीस अक्टूबर 2014 को जम्मू कश्मीर से, जो जम्मू कश्मीर राज्य था इसको अलग करके दो यूटी बना दी गई, एक तो लेह बना दिया गया, तो ऊपर की साइड लेह बन गया और नीचे की साइड जम्मू कश्मीर बन गया था। कब? इकतीस अक्टूबर 2024 को। वहीं अगर बात करें 26 जनवरी 2020 को दादर नागर हवेली का विलय जो है दमन दीव में कर दिया गया था। अब इसकी लोकेशन आप देखेंगे तो ये मान लीजिए ये आपका गुजरात का एरिया है, तो दीव यहाँ पे है और दादर नागर हवेली गुजरात और महाराष्ट्र की सीमा पर है। तो इन दोनों को एक में मिला दिया गया था 26 जनवरी 2020 को, तो इसलिए अब ये एक यूटी गिनी जाती हैं। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में नए कोविड नाइन्टीन वेरिएंट फ्लर्ट ने कहाँ दस्तक दी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा यूएसए में दी है। इसके बारे में अगर अध्ययन करें तो यूएसए में जो है कोविड का कोविड नाइन्टीन का एक नया वेरिएंट आया है जिसका नाम है फ्लर्ट। यह जो है क्या है, तो यह ओमिक्रॉन, ओमिक्रॉन जे एन वन का सब वेरिएंट है। तो ओमिक्रॉन जे एन वन का सब वेरिएंट कौन सा है, फ्लर्ट है, जो कि यूएसए में आ गया है। ठीक है, तो ये आपको याद भी रखना है। ये क्या है, तो यह है फ्लर्ट। नेक्स्ट देखें तो अभी हाल ही में आप सभी को पता है कि वैक्सीन को लेकर काफ़ी विवाद हुआ था, तो जो भी सही भी है, कोई गलत चीज़ किसी को लगा दिया जाएगा तो उसकी डेथ भी हो सकती है। तो इसके लिए जो है भविष्य में इस तरह की कोई गलती ना हो तो उसके लिए जो है चर्चा होनी ज़रूरी है। तो कोविशील्ड की अगर बात करें, इसे किस कंपनी ने बनाया था, तो एस्ट्राजेनेका कंपनी ने बनाया था। और इसमें हेल्प किस यूनिवर्सिटी ने करी थी, तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने करी थी। अगर वही बात करें कोविशील्ड का निर्माण या उत्पादन भारत में किस कंपनी ने किया था, तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ पुणे ने कोविशील्ड वैक्सीन का निर्माण किया था। कहाँ पे, तो भारत में किया था। और जबकि जो भारत के सरकार के द्वारा जो बनाई गई थी कोवैक्सीन किसने बनाया था, तो भारत बायोटेक ने बनाया था। और इसका निर्माण कहाँ हुआ था, तो हैदराबाद में। तो भारत बायोटेक कहाँ की कंपनी है, हैदराबाद की है। और इसने बनाया था कोविड के टीके वैक्सीन को। और जबकि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ पुणे ने कौन सा बनाया था, तो कोविशील्ड बनाया था। ये आपको याद रखना, इसने उत्पादन किया था, यानी कि जो फार्मूला वगैरह थे वो एस्ट्राजेनेका कंपनी से भारत ने लिया था। नेक्स्ट देखें तो आई यू सी एन के पर्यवेक्षण में नीलगिरी तहार सर्वेक्षण कहाँ प्रारंभ हुआ है, तो तमिलनाडु में हुआ है। भारत का जलीय राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है, तो गंगा डॉल्फिन है, ये आपको याद रखना है। और कब से है, तो 2005 से। विरासत पशु कौन सा कौन सा है, तो हाथी है। संघाई हिरण किस राज्य का राजकीय राजकीय पशु है, तो यह मणिपुर का है। हिम तेंदुआ या लद्दाख का है। अगर बात करें कि हिम तेंदुआ जो है किस देश का राष्ट्रीय पशु घोषित हुआ है, तो किर्गिस्तान का राष्ट्रीय पशु कौन सा है, तो हिम तेंदुआ है। अगर यूटी में पूछे तो लद्दाख का है। हाल ही में संसद सांसद खेल महाकुंभ थ्री पॉइंट ओ कहाँ प्रारंभ हुआ है, तो हिमाचल हिमाचल प्रदेश के हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में इसका आयोजन किया गया था। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 के अवसर पर राज्यसभा के लिए किसे मनोनीत किया गया है, तो सुधा मूर्ति जी को किया गया है। और इनकी पुस्तक का क्या नाम है, इनकी पुस्तक का नाम है डॉलर बहू।
नेक्स्ट हमारा है, हाल ही में कटलेस एक्सप्रेस 2024 अभ्यास कहाँ आयोजित हुआ है? तो कटलेस एक्सप्रेस अभ्यास 2024 का आयोजन किया गया है सेशल्स में। इस अभ्यास में भारत की तरफ से किस आईएनएस ने भाग लिया है? तो आईएनएस तीर जो एक जहाज है इसने भाग लिया है। हाल ही में आर्किटेक्चर का नोबेल प्रित्जर पुरस्कार 2024 के लिए किसे चुना गया है? तो रिकेन यामामोतो जी को दिया गया है और इनका संबंध किस देश से है? तो ये जापान से संबंधित है। हाल ही में 700 टेस्ट विकेट लेने वाले दुनिया के पहले तेज गेंदबाज कौन बने हैं? तो जेम्स एंडरसन बने हैं। नेक्स्ट प्रश्न है छठा, हाल ही में बिजनेस मैनेजमेंट में हार्वर्ड विश्वविद्यालय का पाठ्यक्रम पेश करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन सा है? तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय का पाठ्यक्रम जो है अपने यहाँ पे अपने भारत में कौन सा विश्वविद्यालय ने प्रस्तुत किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। इसके बारे में अगर अध्ययन करें तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने एक समझौता किया है किसके साथ? हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के साथ, जो कि यूएसए का विश्वविद्यालय है। तो यूएसए का जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है इसमें जो बिजनेस मैनेजमेंट के लिए जो पढ़ाई कराई जाती है, जो जो सिलेबस पढ़ाया जाता है वह अब कहाँ पढ़ाया जाएगा? तो वह अब चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाएगा। तो इस प्रकार से हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के साथ बिजनेस मैनेजमेंट सिलेबस पर समझौता करने वाला भारत का पहला यूनिवर्सिटी कौन बन गया है? चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी बन गया है। ठीक है, तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने बिजनेस मैनेजमेंट के लिए किस विश्वविद्यालय के साथ समझौता किया है? तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है, जो कि यूएसए का विश्वविद्यालय है। क्रिटिकल मिनरल्स शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित होगा? यह नई दिल्ली में आयोजित होगा, यानी कि ईंधनों के संचालन के लिए अच्छी तरह से वायु प्रदूषण न हो, उनके रख रखाव के लिए, उनका उपयोग अगली पीढ़ी के लिए बचा के रखना, इन सभी के लिए क्रिटिकल मिनरल्स शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? नई दिल्ली में किया जाएगा। हाल ही में मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता है? तो क्रिस्टीना पिजकोवा ने जीता है और इनका संबंध किस देश से है? तो ये चेक रिपब्लिक की महिला है, जिन्हें हाल ही में मिस वर्ल्ड का खिताब मिला है 2024 का। हाल ही में लाचित बोरफुकन की 128 फीट ऊंची प्रतिमा स्टेचू ऑफ बेल्लोर का अनावरण कहाँ किया गया है? तो स्टेचू ऑफ बेल्लोर किसकी प्रतिमा है? तो लाचित बोरफुकन जी की है और इनका भी अनावरण कहाँ किया गया है? असम में किया गया है। और ये कौन है? तो ये अहोम साम्राज्य के सेनापति हैं। हाल ही में संतोष ट्रॉफी 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका हिमाचल प्रदेश में हुआ है। संतोष ट्रॉफी किस खेल का फुटबॉल, किस खेल का ट्रॉफी है? तो यह फुटबॉल का ट्रॉफी है। हाल ही में पीएम मोदी ने सेला सुरंग का उद्घाटन कहाँ किया है? तो अरुणाचल प्रदेश में किया है। तीनों सेनाओं का त्रिसेवा अभ्यास भारत शक्ति कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो जैसलमेर, पोखरण, राजस्थान में हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है सातवां, हाल ही में पुरुष और महिला दोनों वर्गों में थॉमस और उबेर कप 2024 का विजेता कौन बना है? तो पुरुष और महिला दोनों वर्गों में थॉमस और उबेर कप दोनों किसने जीता है? तो चीन ने जीता है। और उप विजेता कौन बना है? तो इंडोनेशिया बना है।
इस तरह से करंट अफेयर बहुत आसान हो जाता है। तो ध्यान से देखेंगे बैडमिंटन के दोनों कप कौन-कौन से हैं, एक तो है उबेर कप और दूसरा है थॉमस कप। ठीक है, अगर बात करें बैडमिंटन कप 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है तो चेंगदू चीन में इसका आयोजन किया गया है। तो यानी कि उबेर कप और थॉमस कप इन दोनों खेलों का आयोजन कहाँ पे किया गया है, चीन में किया गया है। तो उबेर कप किससे संबंधित है, तो महिला से संबंधित है। उबेर कप किसका कप है, तो महिला का कप है, जबकि थॉमस कप किसका कप है, तो यह पुरुषों का कप है। अभी जो है उबेर कप और थॉमस कप इन दोनों में जो है फाइनल मैच किसके बीच में खेला गया था, तो दोनों खेलों में फाइनल मैच खेला गया था चीन और इंडोनेशिया के बीच में। तो और दोनों खेल किसने जीत लिया, चीन ने दोनों खेल जीत लिया, जबकि दोनों में उप विजेता कौन बना है, तो इंडोनेशिया बना है। तो याद रखेंगे, आपको दो पॉइंट याद रखना, बैडमिंटन कप 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है, चीन में हुआ है। विजेता कौन बना है उबेर कप का, तो उबेर कप जो महिला का है ये भी पुरुष बना है, अरे चीन बना है, जबकि थॉमस कप जो पुरुष का है ये भी चीन बना है। तो दोनों दोनों बने हैं, तो विजेता चीन और उप विजेता इंडोनेशिया बना है। भारत ने थॉमस कप पहली बार कब जीता था, तो अभी तक भारत ने पहली बार एक बार जीता था 2022 में, ये आपको याद रखना है। थॉमस कप का एक ही बार भारत अब तक विजेता बन, बना है और कब बना है, तो 2022 में। थॉमस कप जो है मैंने बता दिया बैडमिंटन से संबंधित है और इसकी शुरुआत कब होती है, उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में इसकी शुरुआत होती है। उबेर कप क्या भारत ने अभी तक जीता है, तो अभी तक भारत ने उबेर कप नहीं जीता है। संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, फुटबॉल से है। और डूरंड कप किससे संबंधित है, तो ये भी जो है ये दोनों खेल फुटबॉल से संबंधित है। सी के नायडू ट्रॉफी किससे संबंधित है, तो यह क्रिकेट का ट्रॉफी है। नेक्स्ट है राइडर कप या गोल्फ का कप है, जबकि अजलान शाह कप या हॉकी से संबंधित है। नेक्स्ट देख लेते हैं भारतीय वायुसेना और नौसेना में शामिल, भारतीय वायुसेना और नौसेना में शामिल रैम्पेज मिसाइल की विशेषता क्या है, तो इस मिसाइल की विशेषता है हवा से सतह में वार करना। इसकी क्षमता कितनी है, तो यह जो है 250 किलोमीटर की उड़ान पर अटैक कर सकता है, यानी कि लंबा सफ़र कर सकता है। और रैम्पेज मिसाइल में किसने मदद करी है, तो इसराइल ने मदद करी है। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा नागरिकता संशोधन कानून 2019 किस देश के नागरिकों के लिए लागू किया गया है, तो बाप के लिए लागू किया गया है, यानी कि बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के लिए नागरिकता संशोधन कानून 2019 लागू किया गया है। हाल ही में छियानवेवें ऑस्कर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया है, तो मैंने पहले ही बता दिया था, ओपेनहाइमर को दिया गया है और इनके डायरेक्टर कौन है, क्रिस्टोफर नोलन है। हाल ही में भारतीय पैरालंपिक समिति का अध्यक्ष किसे चुना गया है, देवेंद्र झाझड़िया जी को चुना गया है। और इनका खेल कौन सा था, तो इनका खेल है भाला फेंक। हाल ही में नायब सिंह सैनी को किस राज्य का नया मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया है, तो ये हरियाणा के नए मुख्यमंत्री बने हैं मनोहर लाल खट्टर के स्थान पर।
आठवां प्रश्न है, हाल ही में ऑक्सफोर्ड बुक स्टोर ने बुक कवर पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया है? तो बुक कवर पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो option B sorry option C Bhavi Mehta को 2024 का बुक कवर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसके बारे में अध्ययन करें तो ऑक्सफोर्ड बुक स्टोर के द्वारा जो है बुक कवर पुरस्कार 2024 किसे दिया गया है? तो भाभी मेहता जी को दिया गया है। किसके लिए दिया गया है? तो किस बुक की कवर के लिए दिया गया है? तो यह दिया गया है द बुक ब्यूटीफुल कवर के लिए। इन्हें ऑक्सफोर्ड बुक स्टोर के द्वारा बुक कवर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। और इस बार कौन सा क्रम है? तो ये नौवां क्रम है। किसे दिया गया है? तो भाभी मेहता जी को दिया गया है। किस कवर के लिए? तो यहाँ पे लिखा है द बुक ब्यूटीफुल कवर के लिए इन्हें जो है अब की बार ऑक्सफोर्ड के द्वारा जो है बुक कवर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगर बात करें गोल्डमैन अवार्ड किसे दिया गया है? आलोक शुक्ला जी को दिया गया है। ये एक पर्यावरणविद हैं और ये किस राज्य से संबंधित है? तो ये छत्तीसगढ़ से संबंधित है। हुटली अवार्ड 2024 किसे दिया गया है? तो पूर्णिमा देवी बर्मन जी को दिया गया है और इन्हें यह पुरस्कार दूसरी बार मिला है। और पहली बार इन्हें कब मिला था? तो 2017 में मिला था। इनका संबंध किस राज्य से है? तो ये असम की हैं। इंडियन वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो कृष्णा एला जी को इंडियन वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। कुश्ती महासंघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नरसिंह यादव बने हैं। हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो किशोर मकवाना जी को नियुक्त किया गया है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, इसके अगर आर्टिकल की बात करें तो इसका उल्लेख आर्टिकल दो तीन सौ अस्सी सॉरी तीन सौ अड़तीस में किया गया है। किसमें किया गया है? तो आर्टिकल 338 में अनुसूचित जाति आयोग का उल्लेख किया गया है, जबकि जनजाति आयोग का उल्लेख किसमें किया गया है? तो अनुसूचित जनजाति आयोग का उल्लेख किया गया है आर्टिकल 338 ए में। तो दोनों याद करना आसान है। 338 किससे संबंधित है? अनुसूचित जनजाति आयोग से, जबकि 338 ए किससे संबंधित है? तो अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित है। हाल ही में राष्ट्रपति हाल ही में भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश के राष्ट्रीय दिवस समारोह का मुख्य अतिथि बनाया गया है? तो मॉरिशस देश की की राष्ट्रीय दिवस की मुख्य अतिथि बनाई गई थी द्रौपदी मुर्मू जी। हाल ही में पीएम मोदी ने कोचरब आश्रम का उद्घाटन कहाँ किया है? तो अहमदाबाद में किया है। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में भारत के पहले फ्यूचर लैब्स केंद्र का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो तिरुवनंतपुरम में हुआ है, जो कि केरल में है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक या फिर कहें एचडीआई में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो 134वां स्थान मिला है।
नौवां प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने पहली बार मुफ्त योगा कक्षाएं प्रारंभ की है? तो अब इनके पास कुछ बचा नहीं है। आप सभी को अनुमान लग सकता है कि अब जो है किस देश के पास कुछ करने को बचा नहीं है, तो वो क्या कर रहा है, तो वो मुफ्त योगा प्रारंभ कर रहा है और इसका सही जवाब हो जाएगा पाकिस्तान। तो किस देश ने पहली बार मुफ्त योग कक्षाएं प्रारंभ करी है? तो पाकिस्तान ने शुरू करा है। इसके बारे में अध्ययन करें तो पाकिस्तान का जो इस्लामाबाद विकास प्राधिकरण है उसने भी हाल ही में पहली बार मुफ्त योग कक्षाएं शुरू कर दी हैं, क्योंकि अब इनके पास फोड़ने के लिए या फिर फटने के लिए आतंकवाद के नाम पर इनके पास कुछ नहीं बचा है, क्योंकि इनके पूरे देश में जो है पूरे विश्व में इनके आतंकवाद होने का ढंका फोड़ दिया गया है। तो इसलिए ये अब क्या करने शुरू कर दिए हैं, तो योगा शुरू कर दिए हैं। और योगा जो है किस देश के द्वारा दिया गया है, तो ये अपने बाप से ही जो है सीख रहे हैं योगा। ठीक है, तो कह सकते हैं कि जो योग है यह किसकी देन है, तो यह अपने भारत की देन है। योग को जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है मान्यता दे कब दिया गया था, तो 21 जून 2015 को दिया गया था। इसलिए 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया भी जाता है। ग्लोबल मीडिया अवार्ड से सम्मानित एआई एंकर सना का संबंध किस टीवी से है? तो एआई एंकर जो है सना, इनका संबंध किस टीवी से है? तो इंडिया ग्रुप टुडे टीवी से है। इन्हें अभी हाल ही में ग्लोबल मीडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया है एआई एंकर, जिनका नाम है सना। एआई का फुल फॉर्म होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट। हाल ही में चर्चा में रही एक राष्ट्र एक चुनाव पर उच्च स्तरीय समिति की अध्यक्षता किसने करी है? तो रामनाथ कोविंद जी ने करी है, जो कि भारत के पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वंचित वर्गों को क्रेडिट सहायता देने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो पीएम सूरज पोर्टल लॉन्च किया गया है वंचित वर्गों को क्रेडिट सहायता देने के लिए। रणजी ट्रॉफी 2024 की विजेता टीम कौन बनी है? तो मुंबई बनी है। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने एनआईए के कौन से ऐप का उद्घाटन किया है? तो संकलन ऐप को लॉन्च किया गया है। किसके लिए? एनआईए के लिए लॉन्च किया गया है। एनआईए के लिए लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? अमित शाह के द्वारा। हाल ही में फूलदेई महोत्सव 2024 कहाँ आयोजित हुआ है? तो यह उत्तराखंड में है। हाल ही में पेंशन विभाग ने सरकारी सेवानिवृत्त लोगों के लिए कौन सा एकीकृत पोर्टल लॉन्च किया है? तो जो पेंशन भोगी व्यक्ति हैं, जो सरकारी कर्मचारी हैं, उनके लिए एकीकृत पोर्टल लॉन्च किया गया है भविष्य पोर्टल। इसके बारे में अगर अध्ययन करें तो भविष्य पोर्टल लॉन्च किया गया है पेंशन विभाग के द्वारा। और इसमें, इस पोर्टल में कौन सा बैंक हेल्प करने वाला है? तो पेंशन भोगियों की मदद करने के लिए इसमें सहायता कर रहा है बैंक ऑफ इंडिया। किसके लिए? पेंशन भोगी लोगों के लिए, यानी कि उनको अब डेथ जो सर्टिफिकेट दिखाना पड़ता है कि अभी वो जिंदा हैं या फिर उनको जो है उनके अकाउंट की जानकारी करने के लिए वो बैंक में बार बार ना जाए, वो अपने जो है इस ऐप से अपने बैंक की सारी डिटेल ले सकते हैं। तो इसके लिए भविष्य पोर्टल किस व्यक्ति के लिए शुरू किया गया है? जो सरकारी पेंशन भोगी व्यक्ति हैं उनके लिए शुरू किया गया है। और किसने शुरू किया है? पेंशन विभाग ने शुरू किया है। और इसमें हेल्प कौन कर रहा है? बैंक ऑफ इंडिया हेल्प कर रहा है। ठीक है, तो सरकार द्वारा पेंशनर्स के लिए लॉन्च किया गया नया पोर्टल जिसका क्या नाम है? भविष्य पोर्टल। छठी एशियाई कैरम चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहाँ पे हुआ है? तो इसका आयोजन किया गया है मालदीव में। इसमें महिला और पुरुष विजेता कौन बना है? तो अपना भारत बना है। तो एशियाई कैरम चैंपियनशिप 2024 किसने जीता है? महिला वर्ग और पुरुष वर्ग में दोनों में भारत जीत लिया है। हाल ही में प्रसार भारती का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? नवनीत कौर जी को नियुक्त किया गया है। हाल ही में देश की पहली एल एन जी बस का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो मुंबई में किया गया है। नेक्स्ट हमारा है, हाल ही में चुनाव आयोग ने पीडब्ल्यूडी श्रेणी में किसे नेशनल आइकन नामित किया है? तो शीतल देवी को किया है। और इनका संबंध किस यूटी से है? तो ये जम्मू कश्मीर यूटी से संबंधित है। इनका खेल कौन सा है? तो ये तीरंदाज हैं। ठीक है, ये भी आपको याद रख लेना है। हाल ही में मिशन पाम ऑयल के तहत देश का पहला ऑयल पाम प्रोसेसिंग संयंत्र कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो यह अरुणाचल प्रदेश में प्रारंभ हुआ है। लास्ट देख लेते हैं पॉइंट। हाल ही में वर्ष 2023 के सरस्वती सम्मान के लिए चुने गए प्रसिद्ध कवि प्रभा कवि प्रभा वर्मा का संबंध किससे है? तो ये मलयालम भाषा से संबंधित है। इन्हें 2023 का सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो स्टूडेंट, इस प्रकार से हमने अपने 10 करंट अफेयर क्वेश्चन साथ में उसकी व्याख्या और जो है ललन टॉप प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ स्टूडेंट वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी को प्यारा सा जय हिंद, जय भारत।